नमस्कार आप जोई रहाशू स्पाक्ट डे न्यूज वडोद्रा शहर MS उनिवर्सिटी नी साइन्स फेकिल्टी द्वारा सतत चोथू वीजातीय केटालिसिस हेटकेट बहजार चोविस राश्रिय परिसंवाद नो आयूजिन करवा में आव्योहतू आप परिसंवाद नो प्रारम मुख्य अति थी मुंबई IPC युनिवर्सिटी ना पूर्व वीसी पदमश्री प्रोफेसर जेडी यादव MS युनिवर्सिटी ना वीसी कर्नल डॉक्टर विजे कुमार श्रिवास्तव सैन्यो जग प्रोफेसर डॉक्टर अंजली पतेल डीन एचार कटार्या सहितना महानु भवो एद्रिप प्रक्टावी ने करे हतो आप परिसंवाद बार निशनान तो विशय संबंधित की नोट प्रवर्चन करशे देजबर माती 57 विध्यार्थियों ने 25 उद्योग प्रतिनिद्यो आप परिसंवाद मा सहभागी थायाश बै दिवस दर्म्यान बार जिटली हरित उर्जा संबंधित तेमना विचारो रजु करशे वीसी डॉक्टर विजय कुमार श्रिवास्तवे संसोधनात्मक परिसंवाद विध्यार्थियों ने संसोधन करणाराओ माटे महत्वनो पूर्वार्थ शे तेम जणावियो जाने मुख्य अति थी पदमच्री जेडी यादवे विक्षित भारत मां हरित उर्जा सहित बायो वेस्ट मांती इंधन अने रसायानों उत्पादन CO2 ने उप्योगी उत्पादन मा रुपांतरित करवा, हाइड्रोजन बनावा, खास उत्प्रेरक पासाथे प्लास्टिक नू रिसाइकलिंग अने उत्प्रेरक माटे तेनों टेक्नोलोजी नो उप्योग जेवा महत्वना विशयो संबंधित प्रेजंटेशन आपी ने प् यदिस्टमिवे प्सक्रdest नू जलिए एंटल यादो लूब Operation Duda Talk Murray ऑदलमी लॉक्ती मा Lehrव एवद्कूसर प्रेजन interview लूगा उनसओ इन मेस्प्रेशन लूगी ऋत्सली परेज लूगए फिस झासिती सते इन गडश्यों संबंधित्स्мовी आड्टों इस प्लिसीवि the when you should be very very close to railway station or the faculty every heterogeneous catalyzes like previous speakers have already spoken about catalysis so somebody here as told is a catalyst means God is a category So, that is somehow true you can say, means catalysts as they never take part in the reaction, but they increase the rate of reaction. So, that is well known to everybody and here I am talking with all. As it happens everywhere, you know people want to be fathers of new terminologies, they want to be recognized by something amazing, is that green chemistry per se, the fatherhood has been claimed by many people, everybody thinks that I am the father of green chemistry. I am telling that, because history must be corrected. So, I wrote an article several years ago, tracing the gas, share gas and whatnot. They said, now if the crude oil is negative, we are going to lose more money. They withdrew that particular million dollars. This will become 52 billion dollars by 2030 and perhaps it may become 100 plus billion dollars in 2050 or thought by the fixed borrowed date, okay. The region, that is why they don't talk about, but in that nature of 72%, 25% is China's contribution. 12% is U.S. is our population by the time we are because it would have literally be because it, but you know what will be that? 1.6, 2022. This became government of India, former Vice Chancellor and Emeritus Professor Institute of Chemical Technology Mumbai. मैं यहीं मैं यहीं बताना चाहता हूँ कि भारत को व्रिकसित होने के लिए, जब आजादी के सव साल पूरे होईंगे, अब 247 में, उस ताइम कम से कम 30 trillion dollar अपना economy होना चाहिए. उसमें manufacturing sector का 24% योगदान रहेगा और service sector का 70%. और chemical and allied industry इसमें बहुत बड़ा योगदान करेगी. मेरे ख्याल से जो हमारा production link incentive है, वो इस ख्षेत्र में देना चाहिए. Green hydrogen इस सबसे बड़ा इसमें काम करेगा और हमारा देश आगे बड़ाने के लिए मैंने ये भी बोला कि लड़कियों की शिक्षा P.A.D. तक मुपत करनी चाहिए. क्यों की विकसित भारत में महिला का बहुत बड़ा योगदान रहेगा. पड़ी लिखी महिला जब मा बनती है तो वो अपना अबादी भी बनने नहीं देगी. अच्छे सुशिक्षित बच्चे उनके होंगे और दो जनरेशन में भारत विकसित होगा. मेरा मानना है कि भारत सरकार ने ऐसा करना चाहिए कि जहां 50% बारत सरकार देगी और 50% स्टेट गवर्मेंट देगी. लड़कियों को मुक्त में शिक्षा देनी चाहिए. और इंड इंडिस्ट्री कुछ नहीं होने वाला. जब कोई इंडिस्ट्री के ऊपर गईर आरुप करता है तो मुझे बहुत दुख लगता तक है. क्योंकि हमारा देश में जो प्रदान मंत्री मोजी साब जो बोलते है विकसित होने के लिए हम सब की जरूरत है. हम सब में उसमें यो संगोष्टी जो हो रहा है कि frontiers in catalysis में heterogeneous catalysis में हो रहा है. और heterogeneous catalysis में उसको catalysis में हिंदे में प्रेरग बोलते हैं, उत्र प्रेरग बोलते हैं. यह सभी इंडिस्ट्री में फायदे में होता है. फार्मासेटिकल है, energy है, fertilizer है, polymer industry है, you know, metal industry है. सभी में यह उसका बहुत बड योगदान रहने वाला है, heterogeneous catalysis का. तो यह संगोष्टी जो महराजा सहर जो इन्वेसेटी और बैरोडा ने जो शुरू किया है, मैं अंजेली पटेल माडम को बहुत धन्यवा देता हूं कि यह चाउती बार उनों यह किया है, हर दो साल वो करती है, और यहां बड़े-बड विद्वान, यहां उपस्तीद है, मुझे उन्हें देख के बहुत खुशी होगी है. यह सेमिनार में जो अभी विद्यार की है, और जो रिसर्चर है, उनको नही आईडिया मिलेगी, नही कलपना मिलेगी, और वो अपना contribution बढ़ाएंगी, क्योंकि रिसर्च के बिना यह न बढ़ा हम गरेता है, और विशेशता जो तर्शेरी एजुकेशन बोलते है, विद्या पिटकाई भी शिक्षा जो रहते है, उसमें संशो दना रिसर्च का बहुत बढ़ा योगदान रहता है, तो इसमें इसका भाग बहेगा. आज यह सेमिनार छे हिट्रोजीनस केटालीसिस, यह उद्धी पक छे, उद्धी पक बे प्रकारना होई छे, होमोजीनस अने हिट्रोजीनस, हिट्रोजीनस केटलीस्ट परनू सेमिनार छे, अन्ने इम्मा विविद विशेयो, जिनके हिट्रोजीनस केटलीस्टी, कई-कई प्रक्रियात भी शके हाइडोजेन उत्पादन छे सस्टेनिमल डेवलपमेंट छे इना भी से घणा बदा बायोमास कन्वर्जन छे आ बदा विशाय उपर काणके आवता वर्षों मां उर्जयानी जरुजयात खुबज रेवानी छे त्यारे उर्जयाना उत्पादन मां को डाजेंटर सी जाड़े जा को कन्वेनर आएवेन नो अलेंबारे साथे से प्रसर अंजली पाटेल कन्वेनर अप दिस पूर्थ एडिशन अप धित्योजिर्स केतानिस